गुड मॉर्निंग स्टुडेंट आज हम लोग अवर नी सेकेंड यूनिट में चैप्टर नमर फोर दा फूड वी इट भोजन जो हम खाते हैं उसका हम रिवीजन करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम चैप्टर का कुछ पार्ट रीट करते हैं फिर उससे रिरेटेड आपको हम होम़्वर्क देखें वह हम वर आपको करना है ठीक है तो मैं रिट कर रहा हूं फूड इस होन आप वर बेसिक नीट्स फूड भोजन क्या है हमारी मुल भूत आवं सकता हूं प्रतेग जिवित प्रावणरी को रहने के लिए जिवित रहने के लिए बोज़न की आव सकतर प पड़ती है ठीक है ना इट हेल्प आस टू ग्रो या बढ़ने में हमारी मदद करता है कौन फूड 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 गिपस अस एनरजी टू प्ले एंड वर्क जो भूजन होता है क्या देता है हमें इनरजी देता है उर्जा देता है किसके लिए खेलने और काम करने के लिए food can be, भोजन हो सकता है, vegetarian food and non-vegetarian food, ठीक न? food दो परकार का हो सकता है, vegetarian दूसरा non-vegetarian, अब देखते हैं, vegetarian food कौन कौन से होते हैं, और non-vegetarian foods कौन कौन होते हैं, ओके? तो food grains, vegetables, fruits and milk are vegetarian foods, कौन कौन से है, food grains, जो अनाज होते हैं, ठीक है न? grains मिज अनाज, vegetables, सबजियां, fruits, फल, milk, दूद, यह कैसे food हैं, यह vegetarian food हैं, ठीक है न? और next, non-vegetarian food कौन होते हैं, eggs, अंडे, meat and fish are non-vegetarian food, इसे अंडे हैं, माल्स है, मचली है, यह सब क्या हैं, non-vegetarian food हैं, ठीक है न? तो, vegetarian means, साकारी, ठीक है न? food है, अब यह बताते हैं, कि यह food, जो खाने वाले होते हैं, जैसे vegetarian food को खाने वालों क्या कहते हैं, और non-vegetarian food को खाने वालों को क्या कहते हैं, यहां पर नीचे लिखा हुआ देखिए, people who eat food which we get from plants are called vegetarians, जो लोग, people, वो लोग, जो भोजन करते हैं, जो भोजन खाते हैं, और वो भोजन हमें कहां से मिलता है? प्लांट से, पोधों से, तो प्लांट से प्राप्थ हुआ भोजन जो आदमी करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, vegetarians, ठीक है न, यहांनी, vegetarian food को खाने वालों को हम क्या बोलते हैं, vegetarians, ठीक है न, इसी तरीके, people who eat meat, fish, or egg are called non-vegetarians, ठीक है न, वे लोग जो meat, fish, egg, यह सब चीज उनको बोलते हैं non-vegetarians, तो हिंदी में इनको कह सकते हैं vegetarian food को साकारी और non-vegetarian को मांसारी, ठीक है न, तो एक्जाम पर भी जान लिए कि जो भी food हमें plant से मिलते हैं, ठीक है न, वो होता है vegetarian food, शाकारी बोजन, और जो हमें meat, flesh, ठीक है न, जो मांस, एनिमल से मिलता है या एक हो सकते हैं, फीस हो सकती, ठीक है न, यह क्या होता है, non-vegetarian food मांसारी, ठीक है, ठीक है, next चलते हैं, अब यहाँ पर दूसरा topic है, sources of food, ठीक है न, the food we eat is obtained either from plants or from animals, जो भी भोजन हम खाते हैं, या तो हमें plants से मिलता है, या एनिमल से, या पौधों से, या जानवर से, ठीक है न, तो कुछ food हमें plants से मिलते हैं, कुछ food हमें animals से मिलते हैं, ठीक है न, तो source of food क्या है, plants and animals, अब source of food means, इसको हिंदी बोलते हैं, भोजन के स्रोथ, ठीक है न, अब बारी बारी से समझेंगे, कि food from plants कौन कौन से होते हैं और food from animals जो food हमें plant से मिलते हैं वो कौन कौन से हैं और जो food हमें animals से मिलते हैं वो कौन कौन से food हैं तो यह मैं read कर रहा हूँ some food stuff are grown on land कुछ भोजन सामागरी food stuff means खाद शामागरी ठीक बोच सकते हैं स्वाइजिए और ग्रोण ऑन लैंडhew़ें ृधूर भोजन सामगे कुछ खाद सामघृें काव पे या जाती है जमीन पर अगाय जाती है ठीकर न तो वो क्या होते हैं food from plants वो हमें कहा से मिलते हैं फ्लांट से मिलते हैं ठीक है अब कौन-कौन से हैं, देखिए, we get grains, अनाज, ठीक न, pulses, लब दाले होती हैं, ठीक है न, अब cereals, ये मोटे अनाज जो होते हैं, vegetables, सबजियां, ठीक है न, and foods, फल, from plants, ये सब हमें कहां से मिलते हैं, plants से मिलते हैं, ठीक है न, जैसे आपको ये figure में भी दिखाई दे रहा है, यहां कुछ foods हैं, vegetables हैं, और कुछ cereals and grains वगला दिखाई दे रहे हैं आपको, जैसे बिरिंजल, cabbage, ठीक है न, grapes, ये सब, ये सब food कहां से मिलते हैं, food from plants, ये हमें plants से मिलते हैं, next है, we must eat fresh fruits and green vegetables, एक चीज़ का हमें सा याद रखना, हमें हमें सा ताजे, फल और हरी सबजियां खानी चाहिए, ठीक है न, अब तो ये तो होगे, food from plants, अब जान लेते है, food from animals, ठीक है न, animals से कौन कौन से, food मिलते हैं, we get eggs, flesh, meat and milk from animals, क्या-क्या मिलता है, eggs, flesh, meat and milk from animals, ये हमें कहां से मिलता है, जानूरों से, milk is again used, यहां भी थोड़ा सा mistake हो गई, बात मुना चाहिए, milk is again used to make many things like cheese, butter, curd, chocolate, घी, ठीक है न, तो milk को दुबारा use करके क्या बना जाता है, cheese, paneer, butter, मखन, curd, दही, chocolate, घी, तो milk से और उसके product बना जाते हैं, ठीक है न, तो जो भी food items हमें animals से मिलते हैं, ठीक है न, उनको हम क्या बोलते हैं, food from animals, तो sources आप food किन्ने प्रगार के होते हैं, दो, एक जो food from plant से मिलते हैं, और दूसरे जो food from animals से मिलते हैं, ठीक है न, तो आज के EVS exercise में आपको सिर्फ इतना ही पढ़ाया है कि sources आप food क्या होते हैं, food क्यों जरूरी है, ठीक है न, और food कौन कौन, types of food बता हैं, कौन से, vegetarian और non-vegetarian, और vegetarian जो food जो लोग खाते हूं को क्या बोलते हैं, vegetarians, और जो non-vegetarian food खाते हूं को non-vegetarians, ठीक है न, तो इसी से related आपको मैं कुछ homework देता हूं, वो आपको करना है, और notebook में करके फिर send करना है, ओके, तो यहाँ पर homework दिया है, revision का, तो first question है we take three main meals in a day, हम three main meals जो भोजन करते हैं, तो आपको match the timing of meals, आपको क्या करना है, उसकी timing को match करना है, जैसे morning, afternoon, night, तो इनमें से dinner, breakfast, lunch, cup, cup करते हैं, वो आपको match करना है, ठीक है न, second question है, which of these we get food from animals and which we get from plants, नीचे कुछ food items दिये हैं, उनमें आपको यह देखकर बताना है कि कौन से हमें animals से मिलते हैं, और कौन से हमें plants से मिलते हैं, बलब source आप food find करना है, कि plants के कौन से product हैं, और animals के कौन product हैं, ठीक है न, तो यह आपको करना है, ओके, तो आज की EVX exercise में इतना है, मा की फिर नई वीडियो माएंगे, तब तक के लिये, बाबाइ